Hello friends, this is Pavan Choudhary, welcome to Sarthi Education. इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के दो महत्वपूर्ण ट्राइबल पर्सनालिटीज़ के बारे में, Shankar Shah और Raghunath shah. ये दोनों जो पर्सनालिटी थी मध्य प्रदेश के अंदर आज़ादी का जो आंदोलन था उसमें 1857 के रिवोल्ट में अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है उस क्रांति में इन दोनों लोगों ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो उनका क्या योगदान है भारत की आज़ादी के आंदोलन में और बाकी कई सारी चीज़ें इनके बारे में हम देखेंगे। उसके पहले एज you know मैं आपको अनअकैडमी पर प्लस में पढ़ाता हूँ। अनअकैडमी पे कई सारे मेरे कोर्सेज mppsc 2020 के लिए चल रहे हैं, जिसके अंदर एक सबसे important course complete course on mppsc 2020, जहाँ पर पूरा सिलेबस एमपीपीएससी का मैं आपको कंप्लीट कराऊंगा फॉर द प्रीलिम्स। उसके बाद उसी के साथ में संबंधित एक एमसीक्यू सीरीज चल रही है, जिसके अंदर मोर देन 2000 जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं वो मैं आपको इस पूरी सीरीज के अंदर कंप्लीट कराऊंगा। सो, इसके लिए आप मेरा जो कोड है पवन लाइव, आप मेरा कोड पवन लाइव यूज कर सकते हैं। If you are using this code you will get ten percent discount on the plus courses. लेकिन ये दस परसेंट जो डिस्काउंट है वो आपको सिर्फ ट्वेंटी एट्थ ऑफ फेब तक मिलेगा, क्योंकि उसके बाद ये जो दस परसेंट डिस्काउंट है कम होकर फाइव परसेंट हो जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि टोटल टेन परसेंट डिस्काउंट ले तो अभी कोड का यूज करें और टेन परसेंट जो डिस्काउंट है वो अपने साथ में यहाँ पर आपको अवेल करें। तो हम बात कर रहे थे Shankar Shah और Raghunath shah की। तो इनका थोड़ा सा इतिहास में आपको मैं जाता हूँ, इनकी हिस्ट्री के बारे में बताता हूँ। कल हमने रानी दुर्गावती के बारे में बात की थी। दुर्गावती के जो ससुर थे आपके संग्राम शाह थे, और ये बिलोंग करते थे मध्य प्रदेश की जो गोंड डायनेस्टी है। मध्य प्रदेश में पांच गोंड डायनेस्टी हुई, जिनमें से दो इंपॉर्टेंट गोंड डायनेस्टी थी। एक गोंड डायनेस्टी आपकी मंडला की गोंड डायनेस्टी थी और दूसरी देवगढ़ की थी। देवगढ़ के बारे में कभी और बात करेंगे। तो जो गोंड डायनेस्टी थी इसके अंदर जो राजा संग्राम शाह और उनके जो उनकी जो बहू थी रानी दुर्गावती, उन्हीं के परिवार में, उन्हीं के फैमिली में सेवनटीन एटीन सेंचुरी के आसपास, एटीन सेंचुरी के आसपास राजा जो निजाम शाह है, निजाम शाह हुए, जिन्होंने आपके भोपाल और उसके आसपास के एरिया के ऊपर गिन्नौरगढ़ नाम का एक जगह था, उस गिन्नौरगढ़ नाम के किले के ऊपर उन्होंने वहां पर आपको रूल किया। और ये गिन्नौरगढ़ का जो किला था, फिर बाद में आपको पता है कि भोपाल के जो नवाब थे आपके दोस्त मोहम्मद खान, उन्होंने इस किले को कैप्चर कर लिया था। तो उन्हीं की डायनेस्टी में, या हम बोल सकते हैं कि जो गोंड डायनेस्टी है उनका सबसे अंतिम जो राजा थे Shankar Shah और उनका बेटा Raghunath shah, ये दोनों पर्सनालिटी उस समय हुई। तो जैसा मैंने आपको बताया कि इनकी डायनेस्टीज जो हैं वो धीरे धीरे डिक्लाइन होने लग गई और अंग्रेजों ने इन लोगों को फिर बाद में इनके साथ में एक सब्सिडरी अलायंस सहायक संधि साइन की, जिसके अंतर्गत इनको जबलपुर के पास में जो पूर्वा फोर्ट है वो पूर्वा फोर्ट वाला एरिया इनको रहने के लिए दे दिया, क्योंकि ज़्यादा संपत्ति वगैरह इनके पास बची नहीं थी। तो छोटा सा एक खंडहर नुमा जो फोर्ट था, एक किला था, उस किले के अंदर ये लोग जबलपुर के अंदर यहाँ पर आपको रहते थे। और जो राजा Shankar Shah थे राजा Shankar Shah थे, ये आपके जो निज़ाम शाह थे आपके, जिनके बारे में अभी मैंने आपको बताया, उनके ग्रेट ग्रैंडसन या उनके पड़पोते थे, ठीक है। तो 1857 का जब ये बैटल हुआ उस समय पे उनको लगा कि उनका जो खोया हुआ साम्राज्य है, उनका जो अंपायर है, इस अंपायर को ये वापस पा सकते हैं। तो उसी समय पे उन्होंने जबलपुर के अंदर स्थित फिफ्टी सेकेंड जो रेजिमेंट था आपका अंग्रेजों का, तो बावनवीं करके एक रेजिमेंट थी अंग्रेजों की, एक सेना यहाँ पर आपको स्थित थी। उस सेना के साथ में उन्होंने बातचीत करना स्टार्ट करी। उनके कई सारे सैनिक थे जो Shankar Shah और Raghunath shah जो है उनको काफ़ी पसंद करते थे, उनके समर्थन में थे, क्योंकि कई सारे जो गोंड सैनिक थे वो अंग्रेजों की सेना के अंदर भी हुआ करते थे। तो उसी दौरान उन्होंने अंग्रेजों की जो सेना है उसके अंदर बगावत करवाने की कोशिश करी और कई सारे जो गोंड सैनिक थे, कई सारे गोंड अधिकारी जो थे अंग्रेजों की सेना में, वो Shankar Shah और Raghunath shah जो है उनके लगातार इनके कॉन्टैक्ट में यहाँ पर रहे, ठीक है। और उसी के साथ में इनका एक, एक बहुत ही खास सेनापति हुआ करता था, वो व्यक्ति इनकी इंफॉर्मेशन बाकी लोगों तक पहुंचाता था, लेकिन कम्युनिकेशन करने के लिए या संचार करने के लिए वो डायरेक्ट लैंग्वेज का उपयोग नहीं करते थे। Shankar Shah जो थे वो बहुत अच्छे लेखक थे, साथ ही Raghunath shah भी बहुत अच्छे लेखक थे। तो उन्होंने कई सारी राइटिंग्स वगैरह या कई सारे दोहे वगैरह उन्होंने रचना शुरू किए और दोहों के रूप में जो जानकारी है वो महल से बाहर सैनिकों तक पहुंचाते थे और वहीं से पूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो वापस दोहों के रूप में यहाँ पर आपको लेके आते थे। अब उस समय एक अंग्रेज अधिकारी हुआ करता था जबुल में, जबलपुर में, उसका नाम था ली क्लार्क। इसको उसके बारे में कुछ समझ में आया नहीं कि क्या दोहे चल रहे हैं इसके अंदर, तो उन्होंने इनका जो सेनापति था उसको अपने साथ में मिलाया, उसको कुछ पैसा वगैरह दे के उसको बगावत करने पे मजबूर किया और उसने उन दोहों का जो ट्रांसलेशन था वो ली क्लार्क को बताना शुरू किया। और उसी समय ली क्लार्क को पता चला कि मेरे खिलाफ इस प्रकार की कोई गतिविधि है, इस प्रकार की कोई जो साजिश है वो हमारे खिलाफ यहाँ पे चल रही है, और धीरे धीरे उनको कैप्चर करना या धीरे धीरे उनको कंट्रोल करना यहाँ पर आपको शुरू किया, ठीक है। तो इस तरीके से अंग्रेज जो हैं वो किसी दूसरे ट्रेटर के माध्यम से या कोई बगावती व्यक्ति हैं उसके माध्यम से Shankar Shah और Raghunath shah है उनकी पूरी जानकारी के बारे में समझ गए, उनके विद्रोह का पूरा जो प्लानिंग है वो ली क्लार्क के पास चला गया। और उसी के बाद Shankar Shah और Raghunath shah जो है इनको, इनका जो किला था पूर्वा फोर्ट जो था आपका जबलपुर में, वहां पर हमला किया गया अंग्रेज सेना के द्वारा और इन दोनों को, बाप और बेटे दोनों को वहां से अरेस्ट किया गया और इनको अरेस्ट करके इनके खिलाफ एक जो केस है वो केस चलाया गया। और केस क्या था, एक तरीके से बस एक खाना पूर्ति इसके अंदर थी और उसके द्वारा इन दोनों को जो फांसी की सजा है, फांसी की सजा इन दोनों को यहाँ पे दी गई। और उसके बाद एटीन्थ ऑफ सितंबर 1858, 18 सितंबर 1858 में Shankar Shah और Raghunath shah है, इन दोनों को तोप से बांधा गया और तोप से बांध के इन दोनों को यहाँ पर आपको इनको ब्लास्ट कर दिया गया या इन दोनों को वहां पर आपको मार दिया गया। जो फोटो आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये जहां तक मुझे जानकारी है ये ओरिजिनल फोटो है जहां पर इन दोनों को तोप से बांध के यहाँ पर आपको उड़ाया गया था। तो 18 सितंबर 1858 जब इन दोनों को शहीद किया गया, उस दिन जबलपुर के अंदर बलिदान दिवस भी मनाया जाता है। अभी अभी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है, उन्होंने ये कहा है इनके सता जो अभी इनका जो एनिवर्सरी आई थी उस समय पे कि इनका जो दिवस है इनको पूरे मध्य प्रदेश में अगले साल से बलिदान दिवस के रूप में यहाँ पर आपको मनाया जाएगा। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि इनका जब बलिदान हुआ, इनको जब अंग्रेजों ने तोप से बांध के जब उड़ाया और उसी समय पे आपके जो मंडला है, मंडला के अंदर रानी अवंतीबाई लोधी थी। तो अवंतीबाई जो लोधी हैं, इन्होंने भी यहाँ पर आपको विद्रोह कर दिया, क्योंकि उनको पता था कि अगर Shankar Shah, Raghunath shah जैसे बड़े गोंड राजाओं को अंग्रेज नहीं छोड़ रहे हैं तो उनकी तो जो पूरी संपत्ति है, उनका पूरा जो राज्य है अंग्रेज छीन लेंगे, और इसीलिए उन्होंने भी अंग्रेजों के खिलाफ जो बगावत है वो बगावत यहाँ पर आपको शुरू कर दी। तो ये बात हुई Shankar Shah और Raghunath shah की। इनको जो अंतिम, इनका जब इनको जो मारा गया तो जबलपुर के पास में, जबलपुर के अंदर ही वहाँ पर एक जो अभी रेलवे स्टेशन है जबलपुर का, तो उसके पास में इन दोनों को वहाँ पर इनकी हत्या की गई थी, तोप से उड़ाया गया था। और वहाँ पर अभी जबलपुर हाई कोर्ट है, उसके पास में Raghunath shah और Shankar Shah जो है उनको जहाँ पे उनका अंतिम संस्कार किया गया था या उनको जहाँ पर उनको तोप से उड़ाया गया था, तो वहाँ पर दो उनकी खूबसूरत जो मूर्तियाँ हैं वो मूर्तियाँ भी यहाँ पर आपको लगी हुई हैं। तो ये गोंड राजा Shankar Shah और Raghunath shah जो गोंड डायनेस्टी के अंतिम राजा हुए, उनके बारे में स्टोरी है। उनके जो बेसिक फैक्ट एंड फिगर्स हैं एग्जाम में आपको आ सकते हैं, जैसे इनकी मृत्यु कब हुई या कहाँ के राजा थे, इनको उस समय अंग्रेज अधिकारी कौन था, इस प्रकार के कई सारे जो क्वेश्चंस हैं वो एग्जाम में आपके लिए आ सकते हैं। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो आप अपने इनके फ्रेंड्स के साथ में उसको शेयर कीजिए। Thank you.